सुपर ब्रेन की तरह आप अपने दिमाग होने लगेगा अगर आप इन प्राणायाम को अच्छे से डेली बेस पे अपने रूटीन में आड़ कर लें तो कौन से यह प्राणायाम है इसे ब्रेथ वर्क कहते हैं अगर कुछ दिर तक आपको ऑक्सिजन ना मिले यानि प्राणा इस रूप से प्राक्टिस किया तो आपके दिमाग की जो सेहत है वो एकदम लाजवाब बहुती मज़दार बहुती पावरफुल आप अपने दिमाग को फील कर पाएंगे सुपर ब्रेन की तरह अपने दिमाग होने लगेगा अगर आप इन प्राणायाम को अच्छे से डे इसके लिए इन प्राणायाम को अवश्य करेंगे तो मैं आज आपको इनके बारे में विस्तार से बताएं सबसे पहले जो पहले जरूरि है वह hail है कुमबक तो कुम्बक प्राणायाम तो प्रान का ऐस क्या होता है आपको पता है प्रांवायू में जो आपको Aux.org लेते हैं पूरक, कुम्बक, रेचक और शुन्यक, यानि जब आप स्वांस खीचते हैं, तो उसे पूरक कहा जाता है, जब आप स्वांस को भीतर रोकते हैं, तो कुम्बक कहा जाता है, जब आप स्वांस को भाहर छोड़ते हैं, तो रेचक कहा जाता है, और जब आप स्वांस को भाहर तो इसे शुन्याक पढा जाता है और साथ इसके इसके कारण आपके वितर शुन्याक पैदा होता है तो इस चार इससे अब फाथनली यूघ विद्या में बताये जाते हैं तो हम जो आज जो मैं बात करा हूँ हो है कुम्बक की कुम्बक करानयाब बहुती powerful बहुत तो इसके लिए अलग तरीके से लेनी है बस स्वांस लेनी की आवाज करते हुए इस तरह से करेंगे कि आप्णों सुटे संप yo Ouais अपने मूब से स्वांस ली और अवांज We फ्यिंवे सिरी जितनी लंबी आपने स्वांस कrial Dop घीकश के गिश है और उसे भीतर रोका कम से कम ज़स फॉसको भीतर रोका और उसके बाशच को चोड़ा और जिस परिक大的 फ्रकार से स्वांस छोड़ा उसको भी आप उसी स्पीड से ही छोड़ेंगे जैसे रोकने और स्वांस को लेने और छोड़ने के लिए आपने सेम पैटर्न का इस्तेमाल किया लेने के लिए पेट में रोक के रखा इसको जितना समय खीचने में लगाया लगभग उतना ही समय स्वांस को छोड़ने में भी लगाया और जब स्वांस को छोड़ दिया अगर आप उसके बाद थोड़ी देर के लिए और रुख सकें जितनी देर आपने स्वांस लेने में लगाई थी जितनी देर छोड़ने में लगाई उतनी देर रुख पाएं तो यह हो गया complete स्वांस जिसमें आपने चारों step बिल्कुल completely किये ये एक cycle आपको 10 बार repeat करें तो आप पाएंगे कि आपकी प्रान उर्जा है पूरे शरीर में इ जब आप oxygen intake आपका बढ़ जाता है तो आपकी oxygen का 20% हिस्सा किवल आपका brain इस्तेमाल करता है जब oxygen इस brain में जाती है तो brain की health के लिए बहुत ही positive असर पैदा करती है तो brain के बीतर जो neurons है जो brain के cells है इनको जब oxygen मिलती है तो उतना ही जल्दी brain आपका healthy बनता है तो जितना वो healthy बनता है उसकी जो functioning है वो जो काम करता है सारे कामों पर इसका प्रभाव करता है इस काम से मदब सबसे ज़्यादा जो बहतर काम जो आपके अंदर होने लगता है कि जितना जितना भ्यास होता है इसको अगर आप 10-10 second थोड़ा सा बढ़ाते जाएंगे तो आप पाएंगे क कि अनीत तना की बिमारी आपके अंदर से दूर अपने आप जाने लगेंगी अगर आपका BP की प्रब्लम है, hypertension है या अगर आपको digestion का issue है तो भी आप पाएंगे कि जैसे जैसे आप ये प्रयोग करेंगे आपकी आपकी प्रब्लम का समधान धीरे-धीरे करके होने लगेगा आप स्वांस को जितना अंदर होल्ड कर पाएंगे उतना जादा आपकी प्रान उजा अंदर बढ़ने लगेगे आप बहुती तरो ताजा महसूस करेंगे बहुती energetic महसूस करेंगे और आपका brain भी super fast काम करने लगेगा तो ये मैंने पहला प्रानयाम बताया आपको दूसरा प्रानयाम है वह अनलोम विलोम आप बहुती पॉपलर प्रानयाम है आप जरूर आपको ये करना ही चाहिए आप किसी भी उमर में हो इस प्रानयाम के इतने फायदे हैं कि जहां मोका मिले वहाँ ये जरूर करना चाहिए तम से कम दिन में 10 repetition तो जरूर करना ही करने चाहिए जब आप खाली बैठे हो कुछ नहीं कर रहें उस समय जब आप यह कर लें जो नाक ज्यादा खुली हुई हो स्वांस पहले हमेशा वहीं से लेना शुरू करें और पांच काउंट तक स्वांस लीजिए और पांच तक होल्ड कीजिए फिर दूसरी साइड से पांच काउंट अंदरें अंदर होल्ड किया वन टू टू ट्री फॉर फाइव स्वांस को छोड़ा वन टू ट्री फॉर फाइव अब इस स्वांस को इसी प्रकार से अब यहीं से फिर से इनहेल शुरू करना है इसी इसी नाक से फिर से नहेल रहा वन टू टू ट्री फॉर फाइव और फि कि आपको समझ में आगए यह जहां भी बात करनी हैं पांच सेकिंड तक करना है 5 की काउंटिंग तक करना है 5 से को आप एक पूरा साइकल ऐसा ले ले तो इसे एक साइकल एक रेपिटेशन केद्ञण करें इस पूरे कोगर दस बार कांउंट करते हैं यह पूरी की पूरी औक् इतना बैलेंस करती है, इतना पावरफुल बनाती है, ये आपका brain को super active बनाने में इसका बहुत बड़ा योग है, कि आपके पूरे brain में oxygen balance ब्रह देती है प्लस आपकी खुद की उरचा को, आपकी left और right nostril बराबर होनी शुरूर जाती है तो एक तरीके से आपकी सूश्मना भी activate होने लगती है और जैसे सूश्मना activate होती है आप पाएंगे आपकी पूरी body एकदम balance हो जाती है आपके body में जो right side की breathing है right side की nostril है वो heat पैदा करती है left side की nostril है वो चंदर्मा को यानि कि वो अंदर ठंड़क पैदा करती है इन दोनों का जब balance create कर दे जाता है तो आपके अंदर heat और ठंड़क का balance create हो जाता है तो एक powerful उर्जा का एसास आपको अपने अंतर में होता है यह बहुती गजब का प्रानयाम है इस पूरी reputation को अगर आप 10 बार भी दिन में कर लें तो आप बहुती energetic feel करेंगे जरूर करें जो लोग भी meditation करते है meditation से पहले आपको ये वाले ये प्रानयाम अवश्य करने चाहिए ताकि आपकी body make balance बना रहा सके तीसरा जो प्रानयाम है वो है ब्रामरी प्रानयाम ब्रामरी प्रानयाम में मस्तिस्क को बिल्कुल एकदम यंग बना देता है ये शेरी में बहुत अच्छे से जिसे कहते हैं oxygen तो प्रदेता ही देता है nitric oxide भी release करता है जो फेफ़णों के health के लिए बहुत अच्छा है nitric oxide antiviral का काम भी करता है ये प्रानयाम करने के लिए हमें अंगूठों से दोनों कानों को बंद करना है और साथी दोनों उंगलियों से आँके मंद कर लेनी है अब आपको मुँ बंद करके भमरे जैसी आवाज निकाल लिए जीव को भी उपर फोल्ड करके तालू से लगा सकते हैं इससे आपके मस्टिस में और बेहत कमपन पैदा होगा ये कमपन एक तरह से मस्टिस की मालिश का काम करता है इसे भी दस बार रिपीट करें जाती है आपको ये जीव को तालू से लगा लेंगे जीव को तालू से लगा लेंगे तानों को ऐसे बंद करेंगे इस आंक अंगुठे से बंद किया और यहां से करते हैं पहले लंबी और गहरी स्वांस ली भीतर अब स्वास को पूरा अंदर तक भर के अब आपको हमिंग करते हुए गले पर जोड देते हुए यहां से स्वास को बाहर ठैक ना है और हम के वाज निकालनी है एक सक लिए एक सा कमए दो आपको हम इंदर इंदर को में आपको आपको हम पुम हम इंदर ओग एक लादिन इंदर ऍा है यहां वर शॉत कॉक्व के टो अबस आपको हम इंदर आए जया हुए बहुत ही गजब का पावरफुल ये तरीका है ये तीनों एक्सराइज आपके ब्रेन को सूपर ब्रेन बनाने में मदद करते हैं जुरूर इंटी प्रैक्टिस डेली बेस्पे करें इसको भी कम से कम दस बार अवश्य रिपीट करें आप आएंगे कि आपकी जीवन उट्या ल में आपको सबसे अच्छा लगता है और आपके आइसके रिपलो प्रैक्टिस करते हैं इसका अंसर जुरूर आप नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे थैंक्यू बेरी मच्च बहुत बहुत शुक्रिया थैंक्यू